इस रो के मिशन सूर की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। कल यानि 2 सेतंबर को भारत एक बार फिर से इतिहास रचने जा रहा है। चंद्रियान 3 की काम्याबी के बाद इस रो अब 2 सेतंबर को सुभा 11 बच कर 50 मिनट पर सोलर मिशन आदित्य L1 को लांच करेगा। आदित्य L1 को लांच करने की सभी तैयारियां श्रीय रिकोटा में पूरी कर ली गई है। और तैय समय पर ही आदित्य L1 मिशन को लांच कर दिया जाएगा। इस रोखी तरफ से मिशन आदित्य L1 को लेकर तस्वीरे भी साजह की गई है। तो कल हम एक बार फिर से इतिहास रचने जा रहे हैं। आदित्य L1 पर साथ पेलोड हैं। चार पेलोड इंसितु हैं। और अधर पेलोड रिमोट सेंसिंग है। इंसितु मेंज यह सूर्य के वायू मंडल स्टडी करने के लिए है। जो बाहर का सूर्य का वायू मंडल है। उसका तापमान तक्रीवन 10 लाख डिग्री है। तो चन्रियान 3 की सफलता के बाद अब इजरो की नजर आदित्य L1 पर है। जिसकी उल्टी गिंती भी शुरू हो चुकी है। आदित्य L1 इजरो सूरच का अध्यन करेगा और सौर तूफान की जानकारी जुटाएगा। चान्द के बाद अब क्या है सूर्य के लिए इजरो का प्लान आपको इस रिपोर्ट के जरीए हम दिखाते हैं। भारत का मेगा अभियान मिशन सूर्यान इस रो के फैसले से नासा भी है राद। बस थोड़ा इंतसार इस रो का सूर्य नमस्कार। चंद्रयान 3 की चंद्रमा पर काम्याब लैंडिंग के बाद इस रो अब सूर्य के अध्यान के लिए मिशन आदित्य एल वन लॉंच के लिए तयार है। काउंट्डाउं शुरू हो चुके हैं। 2 सितंबर सुबह 11 बचकर 50 मिनट का समय फिक्स कर दिया क्या है। यह सूर्य के स्टडी के लिए पहला भारती अंतरिक्ष मिशन है। जो सूर्य का अध्यान करने वाली पहली स्पेस बेस्ट इंडियन लेबरेटरी होगी। यह सूर्य के चारो और बनने वाले कोरोना के रिमोर्ट ऑब्जर्वेशन के लिए डिजाइन किया गया है। मिशन मून के लिए चंद्रयान 3 ने 3 लाख किलोमीटर की दूरी तै की। सूर्य को समझने के लिए आदित थे L1 15 लाख किलोमीटर की दूरी तै करेगा। यहां तक पहुंचने में उसे 127 दिन यानि 4 महीने से अधिक लगेंगे। L1 एक ऐसा जो सन और अर्थ है उसके बीच में ऐसा पॉइंट है एक ऐसी जगा है जहां पे दोनों की जो गृत्वा करशन बल है जो ग्रेविटी है उसका इफेक्ट नहीं होता है। उस special point पे जो है हम इस हमारे observatory को अधित्य L1 observatory को वहाँ पे हम place करेंगे ताकि और दूसी खास बात है उस point की कि इस point से हमें sun जो है बिना किसी जंजट के बिना किसी eclipse के बिना किसी eclips के बिना किसी eclatation के पूरे time visible रहेगा। आदित्य यान को सूर्य और प्रित्वी के बीच हेलो और्बिट में इस्थापित किया जाएगा। पांच शुन करोड डिग्रे सेलसियत रहता है। ऐसे में किसी यान या स्पेस क्राफ्ट का वहां जाना संभौ नहीं है। धर्ती पर इंसानों की बनाई गई कोई ऐसी वस्तू नहीं है जो सूर्य की गर्मी बरदाश्ट कर सके। आदित एलवन के साथ साथ पेलोड भी अंतरिक्ष भेजे जाएंगे। पेलोड सूरज की प्रकाशमंडर, वनमंडर और सबसे बाहरी परत के स्टड़ी करेंगे। साथ में से चार पेलोड लगातार सूरे पर नज़र रखेंगे। जबकि तीन पेलोड परिस्थितियों के हिजाब से कणों और मैकनेटिक फील्ड का ध्यान करेंगे। सूरे के केंद्र बिंदु का दापमान 27 मिलियन डिग्री फॉरें हाइट है। तक पहुंच जाता है। इतना तापमान कोई जेल नहीं सकता और कोई भी अंतरिक्षियान एक सेकंड में पिघल कर खत्म हो जाएगा। नासा दावा करता है कि उसका पारकर सोलर प्रोब नामक मिशन सूरे के सबसे करीब पहुंचा है। नासा ने इसे 2018 में लॉंच किया था। ये सूरे के करीब पहुंच कर नश्ट हो गया था। भारत के पहले सोलर मिशन आदित्य एलवन का काउंटबाउन शुरू हो चुका है। इस पेस इंडिया के योगेश कुमार जोशी ने बताया कि ये मिशन सूरज को पढ़ने का मिशन है। आदित्य मिशन जो शुरू में केवल धर्ती के आसपास घूम का सूरज को स्टेडी करने वाला था। किन्तु इस रोर ने सोचा कि ठीक है। इफ वी हव टिकनोलोजी हमें थोड़ा आगी जाना चाहिए और बेस पॉइंट से सूरज को अबजर्व करना चाहिए। इस केस में मिशन का नाम बढ़ा गया आदित्या साथ में जोड़ा गया एलवन और एलवन का मतलब है ऐसा पॉइंट जहां से सूरज को अबजर्व किया जाएगा। तो दर्शकों के लिए हमारे पास तस्वीरें भी हैं ये एक तस्वीर नजर आ रही है अरित्या एलवन मिशन की तस्वीर है एलवन क्यों और क्या है अगर आप समझा पाएं हमारा स्पेस्काफ्ट मिनिममम फ्यूल के साथ एक स्टीबल ओर्विट में रह पाए और बिना किसी रुकावट के बिना कोई चीज सामने आए आराम से सूरज को देख सके वो पॉइंट है आपका एलवन तो आप देखेंगे सूर्य एकदम बीच में है ये धर्ती का धर्ती घुमती है इसके साथ इन दोनों के बीच में धर्ती से करीब 1.5 मिलियन किलोमेटर दूर लगबग 15 लाख किलोमेटर दूर एक पॉइंट है लग रेंज पॉइंट इस स्टब में कुल 5 पॉइंट होते हैं हमने लवन को चुना है क्योंकि वो बिलकुल धर्ती और पॉइंट परेंगे यह तसमीर अगर देखें बहुत अच्छे सहिसम سमजाय गया कि यह पूरा अइर्थ का और्भीट है यहां अर्थ है यहां पर संह है और यह बीच का पॉइंट है एर्थ और सन के बीच का ऐसा पॉइंट जहां से सीधा sun को observe किया जा सकता है लेकिन sun की जब हम बात करते हैं विश्ट तो क्या किस तरह की का है sun कैसा है जैसे हम देखते हैं कि orange color का गोला जो हमें नजर आता है वैसा शान्त है तो मैं सुरज की हम बात करते हैं पहले हम शिरुवात करते हैं पुराने समय से जब हम सूरज को भगवान की तरफ पूजा करते हैं, वो सूरज की वज़े सही पॉसेबल है, जब तक हमारे पास टेलेस्कोप से उब्जवेटरी नहीं थी, तब तक हम समझते थे, सूरज एक औरेंज बॉल की तरफ आपको नज़र आता है, किन्तु, जब हमारे पास ऑब्जवेटरी आई, हमने सन को स्टड़ी करना शुरू किया, तो हमें यह समझाया, सन एक स्टेबल बॉड़ी नहीं, एक स्टेटिक नहीं, इस वरी डाइनमिक बॉड़ी, जहां पे हर सेकंड तुफान आ रहे हैं, किस चीज के तूफान, गैस के तूफान, सूरज बना हुआ है आपका प्लाजमा से, जो बहुत ही ज़्यादा हॉट आयनाइज गैस है, अब अगर आप उसका सूरज का अगर आप एक पिच्चर देखते हैं, तो हम जो देखते हैं, वो हमें दिखता है एक औरेंज कलर का गोला, लेकिन आप अगर सूरज के बिलकुल पास जाते हैं, तो आपको समझ आएगा कि वहाँ पे हर सेकंड, मिलियन्स ओफ फ्यूजन हो रहा है, टेंपरेचर बहुत जादा है, इदर अदर जा रही है, और उसका जो प्लाजमा है, वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक कॉइंटिनिस्टी मूफ कर रहा है, हर सेकंड में वहाँ से लाखों पार्टिकल एजेक्ट हो रहे हैं. इसरो के मिशन सूर्य की उलटी गिंती शुरु हो चुकी है, जो भारत का सबसे दमदार और सबसब भरोसे मंद रॉकेट है PSLV उसका इस्तिमाल किया जाएगा। इसके बाद में कल सुबाग 11 बच कर 50 मिनट पर श्री हरी कोटा स्पेस्टेशन से ये लॉंचिंग होगी समय निर्धारित कर दिया गया है 11 बच कर 50 मिनट जब लॉंचिंग का समय है। धर्ती और सुरज के बीच का एक प्रतिशत दूरी जो है वो तै करेगा। धर्ती और सुरज के बीच की जो दूरी है वो ये तै करेगा। आएगी कि आखिर कैसे दूरी है और कैसे सुर्यमंडल में काम होता है।